हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं सूरज साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। चलिए, लास्ट क्लास में हमने एक चीज शुरुआत की थी, हम paper third part one Indian history, और उसमें भी हम किस चीज के बारे में देख रहे थे, मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में देख रहे थे, भारत के आधुनिक इतिहास के बारे में चर्चा कर रहे थे। कुछ प्रश्नों की चर्चा किए थे हमने, दो अंक के प्रश्न, चार अंक के प्रश्न, आठ अंक के प्रश्नों की हमने चर्चा किए थे। और हमने आठ अंक के प्रश्नों में ये जाना था कि आठ अंक के प्रश्नों को किस तरीके से लिखना है, किस तरीके से मैनेज करना है, कैसे बताना है, क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, ये सारी चीजें हमने उसमें चर्चा किए थे। आज हम देखेंगे उसी के आगे। कल मैंने लास्ट क्लास में हमने आप लोगों को शायद एक होमवर्क दिया था कि एक आठ अंक का प्रश्न था। वो आठ अंक का प्रश्न कौन सा था? शायद यही कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की बात हो रही है, सिविल मूवमेंट की बात हो रही है, के महत्व के इंपॉर्टेंस की बात हो रही है। यहाँ पे इंपॉर्टेंस की चर्चा करें, डिस्कस करें इंपॉर्टेंस। ज्यादातर बच्चे गलती क्या कर देते हैं, अब आप लोग आज ये चीज चेक करोगे, अपने आंसर्स आप लोगों के पास लिखे हुए होंगे, मिलाओ, चेक करो कि क्या आप लोग के आंसर्स वाकई इस आंसर्स में मैच कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। किस किस बच्चों ने ये गलती करी है, जरूर शर्माना नहीं, कमेंट करके जरूर बताओगे कि हाँ सर यही गलती हो गई। कितने लोगों ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को ही एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है, कि हाँ सविनय अवज्ञा आंदोलन इस समय शुरू हुआ था, दांडी मार्च निकाली गई, उसके बाद उन्नीस सौ तीस ये वो वो पूरी कहानी लिख दी गई। यहाँ पे हम एक शब्द देख दिए सविनय अवज्ञा आंदोलन, वही सारी चीजें शुरू कर दिए, बल्कि वह चीज नहीं करनी थी। आओ जानते हैं, सबसे पहले करेंगे हल करने के दृष्टिकोण, किस तरीके से आप, क्या व्यू पॉइंट रहना चाहिए आप लोगों का किसी भी क्वेश्चन को हल करने के लिए। यहाँ पे हम सबसे पहले आठ और पंद्रह में यही जानते हैं। देखो आठ और पंद्रह मार्क्स के प्रश्न में क्या देखने को मिलता है। सविनय अवज्ञा आंदोलन को संक्षिप्त परिचय लिखिए, बताओ कि सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या होता है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्या होता है, बहुत ही शॉर्ट में इसके बारे में बताना है। इसी के साथ स्वतंत्रता संघर्ष पर सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रभावों का उल्लेख कीजिए, जो मेन क्वेश्चन है, क्या इफेक्ट पड़ा और उस इफेक्ट का क्या निष्कर्ष निकला, वो हमें बताना है। सिंपल, हमें यह नहीं बताना है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था, कब शुरू हुआ, कैसे खत्म हुआ, ये तीन चीज हमें बतानी नहीं है। हमें बताना है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है, छोटा सा इंट्रोडक्शन, और उसके बाद उसके इफेक्ट क्या देखने को मिले, प्रभाव क्या देखने को मिले, आंसर्स मैच करोगे। देखो बच्चे लोग बहुत गलती करते हैं, बहुत ही गलत तरीके का इंट्रोडक्शन लिखते हैं। इंट्रोडक्शन मतलब परिचय, परिचय का मतलब ये नहीं होता कि उसमें हम सारी कहानी बता दें या मेन चीज बता दें। परिचय मतलब कि सविनय अवज्ञा आंदोलन होता क्या है, क्या किस तरीके का हथियार है सविनय अवज्ञा आंदोलन, समझना। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो उन्नीस सौ तीस से लेकर चौंतीस तक भारत में चला, देश के स्वतंत्रता संग्राम में अत्यधिक महत्व रखता है। महात्मा गांधी के नेतृत्व में इस अहिंसा विरोधी, शब्दों पे ध्यान दोगे, अहिंसा विरोधी अभियान का उद्देश्य ब्रिटिश औपनिवेशिक, उद्देश्य बता दिया गया, ठीक है, कि क्या था। ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन को चुनौती देना और आत्मनिर्भरता, असहयोग और अहिंसा विरोधी सिद्धांतों को बढ़ावा देना था। अहिंसा विरोधी सिद्धांतों को क्या करना, बढ़ावा देना। बहुत ही सिंपल तरीका है इंट्रोडक्शन लिखने का। जिसको भी इंट्रोडक्शन लिखने में परेशानी होती है, आज एक दो क्वेश्चन अभी और देखेंगे पंद्रह अंक में। आप लोग समझो कि इंट्रोडक्शन, परिचय किस तरीके से लिखा जाता है। आपने क्या बताया, सविनय अवज्ञा आंदोलन इस समय शुरू हुआ, महात्मा गांधी के नेतृत्व में चला। एक अहिंसा विरोधी, अहिंसा विरोधी अभियान, हिंसा विरोधी अभियान, मतलब अहिंसा के साथ ये चलने वाला उद्देश्य हुआ करता था। और ये क्या किया है, भारतीय को आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता, असहयोग और अहिंसा विरोधी सिद्धांतों को बढ़ावा देना देखने को मिलता है। ठीक है, हिंसा विरोधी सिद्धांत को इन्होंने बढ़ावा दिया, अहिंसा के रास्ते पे चलते हुए किस तरीके से असहयोग आंदोलन देखने को मिलेगा। इसी के साथ देखो जन लामबंदी की ओर एकता। अब यहां से हम आप लोगों की मेन बॉडी पे बढ़ रहे हैं कि ये क्या हुआ करता था, क्या क्या इसमें चीजें देखने को मिली, इसके प्रभाव क्या देखने को मिले। तो सबसे पहले हमने एक भाषा, एक शब्द का इस्तेमाल किया, जन लामबंदी। ये जन लामबंदी क्या होता है, इस चीज को समझ लेते हैं सबसे पहले। जन लामबंदी मतलब कोई जनता का एक कोई समूह और इनके साथ, समूह के साथ बैठ के आमने सामने वार्तालाप करना, फ्रंट टू फ्रंट, मतलब वन ऑन वन बात करना कि हाँ भाई आपको क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन क्या है, इस तरीके से बात करने को ही बोला जाता है जन लामबंदी, है ना। तो जन लामबंदी और एकता, तो इन्होंने क्या की है, इस सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करें अगर, ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, जन लामबंदी बढ़ाई। जन लामबंदी मतलब जनता की जो प्रॉब्लम थी वो हमारे तक आई और हमने उनका सॉल्यूशन बताया। जब उनको पता चला ये सॉल्यूशन है तो वो हमारे साथ बढ़ चले, हमारे साथ हो चले। समझ में आ रहा है। और जिसके कारण क्या देखने को मिली, जिसके कारण एकता देखने को मिली। बहुत सिंपल सा, ठीक है। तो जन लामबंदी और एकता। जन आंदोलन किसानों, श्रमिकों, छात्रों, महिलाओं एवं शहरी मध्यम वर्ग सहित भारतीय समाज के विभिन्न वर्गों को एकजुट करने में सफल रहा। ये हम सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है वह नहीं पढ़ रहे, हम देख रहे हैं कि उसके इफेक्ट्स क्या हुए, क्या फायदे हुए, क्या नुकसान हुए, हम वो देख रहे हैं। तो जन लामबंदी, जन लामबंदी मतलब श्रमिक हो, छात्र हो, महिला हो, है ना, शहरी मध्यम वर्ग देखने को मिल रहे हैं, किसान हो, श्रमिक हो, सबको क्या करने में शामिल रहा, एकता लाने में शामिल रहा, एकजुट करने में शामिल रहा। इस व्यापक भागीदारी ने एकता और राष्ट्रीय चेतना की भावना को बढ़ावा दिया। इसने क्या किया, एकता की भावना को बढ़ावा दिया, लोगों के अंदर राष्ट्रीयता की भावना को बढ़ावा दिया, राष्ट्रीय चेतना की भावना को बढ़ावा दिया। समझ में आ रहा है? चलो इसी के साथ ब्रिटिश सत्ता को चुनौती क्या थी? ब्रिटिश सत्ता के लिए चुनौती सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन में क्या देखने को मिलता है? जानबूझकर ऐसे मुद्दे उठाए गए जो हर एक व्यक्ति से जुड़े हुए हैं। इस समय में ऐसे मुद्दे उठाए गए जो हर एक व्यक्ति, एक आम व्यक्ति से जुड़े हुए हैं, चाहे अमीर हो चाहे गरीब, ठीक है, चाहे किसान वर्ग हो चाहे मजदूर वर्ग, चाहे श्रमिक हो, हर व्यक्ति को, हर वर्ग को उस चीज की जरूरत थी। ऐसे मुद्दों को यहाँ पर रखा गया, जैसे कि नमक कानून, ठीक है, और ब्रिटिशर्स की जो शोषणकारी नीतियां हुआ करती थी उनको रखा गया और उन्हीं को सबके सामने लाया गया। फिर वो चाहे नमक कानून हो, वन कानून हो, मद्य निषेध करने की बात करी जाए, विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार किया जाए, ऐसी दमनकारी ब्रिटिश कानून का उल्लंघन किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन के इस कृत्य ने ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन की वैधता और अधिकार को क्या दिया? चुनौती दिया। मतलब लोगों को अब ये पता चला, अच्छा नमक कानून, ठीक है, या इनके कपड़ों का बहिष्कार करके हम अपनी चीजों का इस्तेमाल करें, देशी चीजों का इस्तेमाल करें, नमक कानून को तोड़ा जाए, ये सही बात है, हम इस चीज का टैक्स क्यों दे रहे हैं, ऐसी चीजों के बारे में इन्होंने बताया, जिससे ब्रिटिश सत्ता को क्या देखने को मिलती है? चुनौती देखने को मिलती है। और देखो, पूर्ण स्वतंत्रता का समर्थन, सिंपल सा पॉइंट है, क्या प्रभाव देखने को मिले, हम प्रभाव बता रहे हैं भाई। सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रभाव में क्या है, इन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता का क्या किया, समर्थन। ब्रिटिश नीतियों की शोषणकारी प्रकृति को उजागर करके आंदोलन ने भारतीय जनता के बीच पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज की मांग को प्रज्वलित किया, जन जन तक पहुंचाया और प्रखर किया। जो लोगों के अंदर पूर्ण स्वतंत्रता की जो डिमांड आ रही थी उसको और प्रखर और तीव्र करने का काम किसने किया, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ने किया। एक शक्तिशाली साधन के रूप में अहिंसा। अब यहां से लोगों को पता चला कि यार अहिंसा, बिना कोई लड़ाई झगड़ा, बिना कोई दंगा किए अहिंसा के रास्ते से इतने बड़े कार्य किए जा सकते हैं। समझ में आ रहा है, इतने बड़े बड़े कार्य किए जा सकते हैं। तो अहिंसा बहुत ही शक्तिशाली चीज के रूप में सबके सामने देखने को मिली। आंदोलन ने जनता को शस्त्र के रूप में क्या दिया, अहिंसा दिया। शस्त्र के रूप में अहिंसा की शक्ति प्रदान की, जिसके परिणाम स्वरूप या जिसके फल स्वरूप इसकी प्रभावशीलता का प्रदर्शन हुआ। ये लोगों को पता चला कि अरे ये अहिंसा कितना बड़ा हथियार है, कितना बड़ा शस्त्र है, बिना लड़े बिना झगड़े कितना बड़ा शस्त्र देखने को मिल रहा है। ब्रिटिश सेना के क्रूर दमन और हिंसा का सामना करने के बावजूद भारतीयों ने अहिंसावादी सिद्धांतों का पालन करके नैतिक श्रेष्ठता एवं साहस बनाए रखा और जिसका परिणाम देखने को मिला। क्या समझ में आ रहा है? ठीक है, इस तरीके से आप लोग अपना आंसर फ्रेम करोगे। बाद की घटनाओं का प्रभाव, कुछ बाद में भी ऐसी कुछ घटनाएं देखने को मिलती हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, याद रखना बार बार, इसमें कहीं भी आप लोग अपना रास्ता मत, आप लोग क्या करते हो, रास्ता भटक जाते हो। हम धीरे से पहुंच जाते हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में कि उस समय ऐसा हुआ, लॉर्ड इरविन ने ऐसा किया, लोगों पर लाठीचार्ज किया, ठीक है, धरासना पहुंचे, है ना, इस तरीके से। तो ऐसा नहीं करना है। अंतिम तक सरोजनी नायडू थे, सभी लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। अरे नहीं, प्रभाव पूछ रहा है, ये नहीं पूछ रहा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन में क्या हुआ, इफेक्ट क्या थे, क्या प्रभाव थे।
सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्वतंत्रता आंदोलन और ब्रिटिश सरकार के साथ समन्वय को लेकर काफी प्रभाव देखा गया। इसने अंग्रेजों को भारतीय राष्ट्रीयवादी आंदोलन को एक महत्वपूर्ण और वैध शक्ति के रूप में स्वीकार करने के लिए मजबूर कर दिया। ठीक है, मजबूर किया। बहुत सिंपल से पॉइंट है। स्वतंत्रता की राह, इन्होंने ये बता दिया कि आने वाले समय में स्वतंत्रता मिलना मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। इस आंदोलन ने स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष पथ को आकार देने, गांधी इरविन समझौता, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जैसी महत्वपूर्ण घटनाओं का मार्ग प्रशस्त करने और अंततः वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को स्वतंत्रता हासिल करने में योगदान देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सिंपल सी बात, मेन बॉडी हमारी खत्म। अब इसके बाद शुरू हो जाएगा हमारा क्या, कंक्लूजन। देखो बहुत आसानी से समझ लेना क्या देखने को मिल रहा है। बहुत ही छोटा सा हमने परिचय लिखा, दो से तीन लाइन का परिचय देखने को मिल गया। इसको आप लिखोगे तो ये दो लाइन या तीन लाइन में ही खत्म हो जाएगा। फिर उसके बाद जन लामबंदी और एकता, ब्रिटिश सत्ता को चुनौती, ठीक है। उसके बाद पूर्ण स्वतंत्रता का समर्थन, एक शक्तिशाली साधन के रूप में अहिंसा को लेके आए, बाद की घटनाओं का प्रभाव और स्वतंत्रता की राह, किस तरीके से इस आंदोलन के थ्रू हम स्वतंत्रता की राह पे एक कदम और आगे बढ़ाए। इसके साथ साथ हमारा आंसर की मेन बॉडी खत्म, दो लाइन का निष्कर्ष लिखो और आंसर को करो खत्म। समझ में आ रहा है? देखो निष्कर्ष क्या, सविनय अवज्ञा आंदोलन ने भारत के स्वतंत्रता संग्राम पर एक अमिट छाप छोड़ी। जन लामबंदी, अहिंसा विरोधी और पूर्ण स्वायत्त की मांग के माध्यम से, देखो हमने वहां से कुछ पॉइंट्स तो उठाए हैं, यही चीज बताना, निष्कर्ष बहुत ही दिमाग से लिखना रहता है। वहीं से पॉइंट उठाओ, लेकिन वही पूरे के पूरे पॉइंट नहीं लिख देना है। थोड़ी सी भाषा, थोड़े से चीजें हमारी अलग होनी चाहिए, नहीं कि जो परिचय था वही उठा के पूरा लिख दिया, पूरा एग्जैक्ट दोबारा रिपीट कर दिया, ऐसा नहीं है। उन्हीं चीजों का, शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आपके वाक्य, आपकी चीजें थोड़ी सी अलग होनी चाहिए, एक निष्कर्ष निकलना चाहिए, ठीक है। तो देखो लामबंदी, जन लामबंदी, अहिंसा विरोधी और पूर्ण स्वायत्त की मांग के माध्यम से इसने न केवल ब्रिटिश सत्ता को चुनौती दी, बल्कि महत्वपूर्ण वार्ताओं के लिए मंच भी तैयार किया, जिससे अंततः यह देखने को मिला कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को स्वतंत्रता की मार्ग प्रशस्त हुई। मतलब एक रास्ता बन गया कि अब उन्नीस सौ सैंतालीस तक किस तरीके से आजादी मिल रही है उनको, इसका एक रास्ता तैयार हो गया, एक पाथ तैयार हो गया। और इसी के साथ हमारा आंसर हो गया यहाँ पर खत्म। ईमानदारी से बताओ किसका किसका आंसर इन पॉइंट से मैच कर रहा था। अगर आप लोगों ने ये पूरा वीडियो देख रहे हो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे आप लोगों को ये समझ में आएगा कि किस तरीके से आप लोगों का आंसर लिखने हैं, ठीक है। अगर ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स रहेंगे तो और भी कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आएंगे जिसकी भाषा आपको समझ में नहीं आता, ठीक है। उन क्वेश्चंस का भी मैं एक पीडीएफ तैयार करवा के आप लोगों को दूंगा कि हमें समझ में तो आता है, इसमें कुछ ऐसी चीज नहीं थी जो आप लोगों को समझ में ना आई होगी, लेकिन दिक्कत यह आ जाती है कि हम भटक जाते हैं, हमें पता ही नहीं था, हम क्वेश्चन को नहीं समझ पाते हैं, ठीक है। तो एक ऐसी सीरीज लेके आएंगे जिसमें हम केवल क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करेंगे, सारी चीज हम समझेंगे कि नहीं क्वेश्चंस क्या है क्या नहीं है। तो ज्यादा से ज्यादा कमेंट करके आप लोग बताओगे कि इस चीज को हमें किस तरीके से सर समझ में आया कि नहीं, क्या हमने अपने आंसर्स में यही लिखे थे, कहीं भी इसमें धरासना का नाम मेंशन हुआ, नमक तोड़ो कानून का नाम मेंशन हुआ, दांडी जी की दांडी मार, गांधी जी की दांडी मार्च का नाम मेंशन हुआ क्या, नहीं हुआ, कहीं नहीं आया। कहीं भी लॉर्ड इरविन का नाम देखने को कि गांधी जी के ऊपर या गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया, जवाहरलाल नेहरू वगैरह सबको, सरोजनी नायडू का नाम देखने को नहीं मिला, ठीक है, कुछ भी चीज नहीं था। बस क्या देखने को मिला, सविनय अवज्ञा आंदोलन के इफेक्ट्स, प्रभाव। केवल और केवल हमने प्रभाव पर चर्चा की, क्या इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं, क्या वह कारण थे, क्या वह परिणाम थे, इसके कारण सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ, वो भी देखने को नहीं मिलता। केवल और केवल प्रभावों की चर्चा बोला गया है, तो हमने आठ नंबर में केवल और केवल क्या किए हैं, प्रभाव की चर्चा की है, ठीक है। तो ईमानदारी से कमेंट सेक्शन में जाओ और बताओ कि किस तरीके से आप लोगों ने आंसर लिखा, क्या इसी के तरीके से लिखा, कितने पॉइंट्स मैच कर रहे हैं ये भी आप लोग बताओ, और इस आंसर को दोबारा लिखो, एक बार वीडियो देखने के बाद दोबारा लिखो, क्या आप लोग अब उस आंसर को लिख पा रहे हो, उन्हीं पॉइंट्स को मैच कर पा रहे हो, ठीक है। चलो अब इसके बाद समझ रहे हैं हम 175 शब्द सीमा के साथ वर्ड लिमिट 175 और मार्क्स हैं 15, 15 अंक का एक प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंस देखने को मिलता है, ठीक है। अठारह से हर बार क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, इसलिए 15 अंक में हमने लेके आ गए। और इस तरीके का कुछ क्वेश्चन है जिसमें आप लोगों की सारी चीजें कवर हो जाएंगी। प्रश्न को समझते हैं एक बार। अठारह के विद्रोह केवल एक सिपाही विद्रोह नहीं था, बल्कि यह ब्रिटिश उपनिवेशवाद के खिलाफ शुरू होने वाला स्वतंत्रता संग्राम था। शुरू होने वाला स्वतंत्रता संग्राम, समझ में आ रहा है ना क्वेश्चन? यह केवल एक सिपाही विद्रोह नहीं था, यह क्या था? ब्रिटिश उपनिवेशवाद के खिलाफ शुरू होने वाला एक स्वतंत्रता संग्राम था ब्रिटिश कॉलोनीज के खिलाफ। इस विद्रोह के कारण, समझना आप ध्यान से, यहां से मेन क्वेश्चन शुरू हो रहा है। ये लाइन तो आप लोगों को गुमराह करने के लिखी लिए लिखी गई है, इस लाइन के को देखा जाए वास्तविकता में कोई जरूरत नहीं, डायरेक्ट लिख सकता है। अठारह विद्रोह के कारण प्रकृति और परिणामों के संदर्भ में इस कथन की समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो ये कथन बस आप लोगों को बताना, कहीं भी आप लोगों को ये नहीं बोलना समालोचनात्मक, मतलब ये नहीं बोलना है कि हाँ ये सिपाही विद्रोह नहीं था या सिपाही विद्रोह था, आपको यही बताना है सिपाही विद्रोह नहीं था और किस किस तरीके से यह एक पहला स्वतंत्रता संग्राम शुरू हो रहा है, यहां से स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत हो रही थी, इस चीज के बारे में बताना है। इस चीज पे हमेशा ध्यान दोगे, समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। परीक्षण की बात हो रही है तो कंक्लूजन बहुत ज्यादा जरूरी हो जाएगा, मस्ट हो जाएगा। किस तरीके से हल करेंगे इस क्वेश्चन को देखो, ठीक है। आप लोग चाहो तो इस वीडियो को यहीं रोक लो, समझो। देखो लिखने का तरीका बता रहा हूं, आठ नंबर में तो आप लोग समझ लिए हो, अब तो खेल केवल और केवल कंटेंट का है। अगर ईमानदारी से Mains की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को यहीं पॉज करो, आंसर लिखो, आंसर लिखने के बाद फिर इस वीडियो को आगे देखो और चेक करो कि क्या आप लोगों को आंसर सही लिख रहे हो या नहीं लिख रहे हो। या एक काम करो, दृष्टिकोण और देख लो किस तरीके से लिखना है। अठारह के विद्रोह का संक्षिप्त परिचय, क्या हुआ कैसे हुआ, एकदम संक्षिप्त परिचय चार से तीन से चार लाइन का देते हुए अपने उत्तर की शुरुआत कीजिए।
इसके कारण, प्रकृति और परिणाम, मेन बॉडी यही पूछा है, कारण क्या थे, नेचर कैसी रही, प्रकृति, हिंसा हुई, अहिंसा हुई, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और उसका रिजल्ट क्या देखने को मिला ये बताइए, और उसी के आधार पर क्या लिखिए, निष्कर्ष लिखिए। यहीं पे वीडियो पॉज करके ईमानदारी से इस क्वेश्चन लो, ये क्वेश्चन है आप लोगों का, स्क्रीनशॉट लो और आराम से देखो और इस क्वेश्चन का आंसर लिखना शुरू करो। ठीक है, अब जब शुरू कर दिया हो तो अब इसका आंसर देखते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इंट्रोडक्शन, जिसने भी लिख लिया हो अब यहां से अपना आंसर्स को मैच करो। सबसे पहले बात करेंगे हम किसकी, इंट्रोडक्शन की। अठारह सौ सत्तावन का भारतीय विद्रोह भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना है, है ना। इस लाइन को वैसे ही याद रखो आप, ये महत्वपूर्ण घटना है, बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। इस तरीके की लाइन आप लोग के इंट्रोडक्शन में हर जगह काम आ सकती है। ठीक है, यह भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के खिलाफ पहला बड़ा विद्रोह था। ठीक है, यह विद्रोह भारतीय सैनिकों या सिपाहियों द्वारा शुरू किया गया था जो ब्रिटिश भारतीय सेना में सेवारत थे। कुछ इसे आ, कुछ इसे सैनिक विद्रोह मानते हैं, जबकि अन्य इसे ब्रिटिश औपनिवेशिकवाद के खिलाफ शुरू हुए स्वतंत्रता संग्राम के रूप में देखते हैं। कुछ इसे ऐसा मानते हैं, कुछ इसे ऐसा मानते हैं। अपन ने इंट्रोडक्शन के आधार पर इतना परिचय दे दिया। क्या यहां तक समझ में आया? और यहां से शुरू हो जाएगी क्वेश्चन की मेन बॉडी, मुख्य जो शरीर देखने को मिलेगा, मेन बॉडी देखने को मिलेगी कि क्या लिखना है आप लोगों को आपके आंसर में, वो यहां देखने को मिलेगा। समझना रीजन क्या है, कॉज क्या है, कौन कौन से कॉज देखने को मिलते हैं, ठीक है, क्या कारण है। तो कारण समझो, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के अनेक कारण हैं, आर्थिक कारण, सामाजिक कारण, धार्मिक कारण, राजनीतिक कारण एक्सेट्रा। तत्कालिक कारण भी लिख सकते हो यहाँ पे, तत्कालिक कारण, कारण जिसे बोला जाता है इमीडिएट कॉज। ये सारे पॉइंट्स आप लोगों के आंसर में होने चाहिए। अब पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है और पंद्रह नंबर के क्वेश्चन में आपने केवल कारण नहीं लिखना है, कारण भी लिखना है, प्रकृति भी लिखना है, परिणाम भी लिखना है। तो उसी हिसाब से कारण लिखोगे। ये नहीं सर हमें तो पता है, हमें तो ये सब कारण बहुत अच्छे से पता है। कौन से कारण? तत्कालिक कारण हमें बहुत अच्छे से पता है, हमें राजनीतिक पता है, धार्मिक पता है, आर्थिक पता है, तो पूरा पेज या पूरा समय उसी में लग गया। आपको कारण भी बाकायदा लिखना है, प्रभाव भी लिखना है, उसके क्या परिणाम देखने को मिले, वो सारी चीजें आप लोगों को आपके आंसर में मेंशन करनी है। तो ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं, थोड़ा थोड़ा मैं आप लोगों को सारे पॉइंट्स बता रहा हूं, इनमें से एक दो पॉइंट्स आपके मिस भी होते हैं तब लिख सकते हो। देखो आर्थिक कारण क्या, उनको बताओ भाई मजदूर वर्ग भी परेशान था, कृषक वर्ग भी परेशान था, कारीगर वर्ग भी परेशान था, हर एक वर्ग परेशान हो चुका था ब्रिटिशर्स की नीति से। साथ ही में थोड़ा सा नाम मेंशन करोगे, परमानेंट सेटलमेंट मतलब स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी, महलवाड़ी, इजारेदारी, इन बंदोबस्त से कृषक वर्ग की हालत खराब हो चुकी थी और ब्रिटिशर्स की शोषणकारी नीतियों का सामना खुलासा हो चुका था। देखो समझो जरा, भारतीय अर्थव्यवस्था पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियों का नकारात्मक प्रभाव पड़ा था, बहुत ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट पड़ा, जिसने भारतीय कारीगर, चाहे कारीगर हो तो व्यापारियों को व्यवसाय से बाहर कर दिया था। इनकी हालत इतनी गंभीर हो गई थी कि इनको अपनी दुकान बंद करके दूसरे काम करना शुरू किया गया था, इनकी ये हालत हो गई थी। कंपनी की भू राजस्व नीतियों के कारण भी भारत के कई हिस्सों में व्यापक गरीबी और अकाल की स्थिति उत्पन्न हुई। ध्यान रखना, कारण भी लिखना है, उसमें क्या-क्या देखने को मिला वो भी लिखना है, परिणाम भी लिखना है। इस कारण हम यहाँ पे भू राजस्व नीतियों को ज्यादा एक्सप्लेन कर ही नहीं रहे कि हम लगे हैं शुरू परमानेंट सेटलमेंट में क्या हुआ, रैयतवाड़ी में क्या हुआ, महलवाड़ी, हाँ भैया भू राजस्व की नीति ऐसी हुई थी। ज्यादा से ज्यादा आप यहाँ पे क्या मेंशन कर सकते हो, नाम मेंशन कर सकते हो कि हाँ आपने क्या कर दिया, इजारेदारी प्रथा, आपने स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी, रैयतवाड़ी और महालवाड़ी प्रथाओं का नाम लिख दिया, ब्रैकेट में डाल के आपने ये नाम लिख दो, इजारेदारी, स्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी और महालवाड़ी। बस इससे ज्यादा इनको एक्सप्लेन वगैरह नहीं करना है कि भारत के कई हिस्सों में व्यापक गरीबी और अकाल की स्थिति उत्पन्न हो गई, इतने भयानक इन्होंने हालत खराब कर दी थी इन लोगों की। ठीक है, बस इसके बाद आर्थिक खत्म। ऐसा नहीं कि आर्थिक में ही हम लोग सब कुछ भर डाले, हम चाहें तो ये देखो अपने आप में एक आठ नंबर का क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के आर्थिक कारणों की विवेचना कीजिए, आठ नंबर की चीजों में आ गया। तब आप पूरा एक्सप्लेन करोगे कि स्थायी बंदोबस्त क्या था, रैयतवाड़ी क्या था, महलवाड़ी क्या था, उस समय एक्सप्लेन करोगे। लेकिन अगर इस तरीके का क्वेश्चन आया तो आप इन सब चीजों को एक्सप्लेन नहीं करोगे। आपने आर्थिक व्यवस्था, आर्थिक कारण बता दिए, आर्थिक कारण के कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ नाम भी आपने एक्सप्लेन कर दिए, इसके अलावा और कुछ भी चीज आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है। क्या यहां तक समझ में आया? इसके अलावा कुछ बताने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आओ सामाजिक कारण में। जैसे ही हम आएंगे सामाजिक कारण में तो आप सामाजिक कारणों को विवेचना करो, सामाजिक कारण को भी एकदम शॉर्ट में बताओ। समाज कारण में आप लोग को ऐसा नहीं जाना कि बहुत डिटेल में जाओगे, क्योंकि कारण ही अपने आप में एक क्वेश्चन है देखने को मिलता है। अंग्रेजों ने कुछ ऐसी नीतियों की शुरुआत की थी जो पारंपरिक सत्ता और संरचनाओं और भारतीय कुलीन एवं उच्च जाति के हिंदुओं को विशेषाधिकार के लिए खतरा थी। अब जब हम इसको पढ़ते हैं तब हम अक्सर एक बात की चर्चा करते हैं कि ये सामाजिक कारण तो ब्रिटिशर्स ने कुछ अच्छा काम किए थे, लेकिन इसके खिलाफ भी क्या दिक्कत हो गई, उन्होंने सती प्रथा को बंद किया, विधवा पुनर्विवाह को चालू किया, बाल विवाह पर रोक लगाई, ऐसे ऐसे कुछ उन्होंने समाज के लिए काम किए, स्त्रियों की शिक्षा देने की बात कही, तो ये तो अच्छी बात थी। लेकिन अच्छी बात थी तो क्या देखने को मिल रहा था, जो पुरुष सत्तात्मक समाज हुआ करता था उस समाज की जो शक्ति थी, उस समाज की जो ताकत देखने को मिल रही थी, वो कहीं ना कहीं ताकत छिन रही थी इनसे। तो ये जिनसे ताकत छीनी जाएगी, जो सत्ता में है वो हमेशा चाहेगा कि वो सत्ता में बना रहे, उसके पास हमेशा ताकत देखने को मिले, तो वो नहीं चाहेगा कि उसकी ताकत छीने। और उन्होंने जनता को विद्रोह कर दिया कि देखो भाई आपके धर्म का शोषण हो रहा है, आपके धर्म को छीना जा रहा है, आपके समाज को छीना जा रहा है, इस कारण से ये विद्रोह आ गए। तो देखो भारतीय कुलीन एवं उच्च जाति के हिंदुओं के विशेषाधिकार के लिए खतरा थी। ठीक है, किसके लिए खतरा थी? उच्च जातियों के हिंदुओं के लिए और पुरुष सत्तात्मक समाज के लिए खतरा देखने को मिलती थी। अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत और ईसाई मिशन, सामाजिक एवं धार्मिक, इसी को क्या कर सकते हो, सामाजिक एवं धार्मिक कारण। ठीक है, अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत और ईसाई मिशनरियों के भारत में आगमन में भी भारतीय अभिजात वर्ग के संस्कृति खतरे में, संस्कृति के खतरे की भावना पैदा कर दी थी। समझ में आ रहा है, ईसाई मिशनरी भारत में आ गए, जिससे अब इनको लग रहा था कि इनकी क्या हो चुकी है। ये देखो, धार्मिक धार्मिक कारकों ने भी इस विद्रोह की भूमिका निभाई थी। अंग्रेज द्वारा शुरू किए गए नए धार्मिक सुधार और प्रथाओं की शुरुआत से कई भारतीय, विशेषकर सिपाहियों के धार्मिक विश्वासों पर प्रश्न चिन्ह लगा था। अब हमें यहाँ पर जनरल एनलिस्टमेंट एक्ट की चर्चा करनी ही नहीं है, हमें बताना ही नहीं है कि उनको तिलक लगाने पर रोक लगाया गया, रक्षा सूत्र पहनने पे, सिख को पगड़ी वगैरह पहनने, दाढ़ी मूछ रखने पे रोक लगा दी गई, समुद्र के पार भेजा जाता था जिससे उनको लगता था इनका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। तो ये सब चीजों की हमें चर्चा नहीं करनी है। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, बहुत सारी बातें बतानी है, इतने में ही काम हो जाएगा। अभी तो हम केवल कारणों की शुरुआत कर रहे हैं। बार बार बता रहा हूं, यह गलती आप लोग नहीं करना। अगर आप लोग आंसर में मेंशन करते रहो कि अगर यह गलती किया है आपने तो दिक्कत वाली बात हो जाएगी। धार्मिक के बाद राजनीतिक, राजनीतिक में भी बता दो कि भैया हड़प नीति, सहायक संधि, ठीक है, और सुशासन की व्यवस्था, पॉलिसी ऑफ गुड गवर्नेंस हो, चाहे सब्सिडरी अलायंस हो, चाहे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो, इन सब ने क्या किया, राजा महाराजाओं के क्षेत्र को हड़पना शुरू कर दिया, भारतीय क्षेत्रों को हड़पना शुरू कर दिया, जिससे क्या देखने को मिला, आने वाले समय में तो भाई दिक्कत तो देखने को मिलेगी, जिसके कारण ये विद्रोह की शुरुआत हुई। देखो, अंग्रेजों ने कई भारतीय राज्यों पर कब्जा कर लिया, कर, कब्जा कर लिया था। भारतीय शासकों को नाम मात्र का शासक बना दिया, किसी को पेंशन दे रहे हैं, किसी को नाम मात्र का शासक बना रहे हैं। लॉर्ड डलहौजी द्वारा शुरू किए गए व्यापगत के सिद्धांत के कारण कई भारतीय शासकों में असंतोष उत्पन्न हो गया था। सुशासन की व्यवस्था बोलो, व्यापगत का सिद्धांत बोलो, और इससे भी पहले वेलेजली द्वारा शुरू किया गया सहायक संधि की चीजें बोलो, ठीक है। लेकिन आप लोग कुछ भी नहीं, अब पता चला सहायक संधि हमें बहुत अच्छे से आता है, तो हम शुरू हो गए कि सहायक संधि वेलेजली के पहले भी डुप्लेसिस, डुप्ले के द्वारा शुरू किया गया था, सहायक संधि का रूप ये था वो था, आह, किस क्षेत्र को जोड़ा नहीं जोड़ा वो सब कुछ भी नहीं, हमें केवल थोड़ा सा राजनीतिक कारण बताने थे, हमने राजनीतिक कारण बता दिए। और उसके बाद हम अब सीधे आ गए किसमें, प्रकृति में, कि किस तरीके का था यह आंदोलन, नेचर क्या था, nature of revolt, nature of revolt. और लास्ट में लिखेंगे क्या देखने को मिला कि भैया क्या परिणाम थे, क्या रिजल्ट देखने को मिला। तो हम नेचर, प्रकृति बतानी है इसकी आप लोग को, प्रकृति कैसे, हिंसा हुई या हिंसा हुई, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो सब। व्यापक भागीदारी, व्यापक भागीदारी। अब देखो ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है प्रकृति के लिए। ये पॉइंट्स मुझे जहां तक लग रहा है बहुत कम बच्चों ने अपने आंसर्स में लिखा होगा, मैंने शुरुआत में बोला था वीडियो को पॉज करके लिख के देखो। व्यापक भागीदारी मतलब क्या देखने को मिल रहा है, सबका पार्टिसिपेशन देखने को मिल रहा है, वही पॉइंट हम यहाँ पे लिखेंगे। अठारह का विद्रोह केवल सिपाहियों का विद्रोह नहीं था, बल्कि इससे इसमें भारतीय सम, समाज के विभिन्न वर्ग शामिल थे। सिपाही मात्र शुरुआती उत्प्रेरक थे। सिपाहियों ने तो इस विद्रोह को केवल और केवल शुरुआत की। जल्द ही इस विद्रोह समाज के अन्य हिस्सों में फैल गया था, जिसमें किसान, कारीगर, यहां तक कि कुछ शासक वर्ग भी शामिल थे। क्या समझ में आ रहा है? ठीक है, व्यापक भागीदारी में हमने कुछ ज्यादा नहीं बताया, हमने केवल इतना बताया कि भाई हर कोई पार्टिसिपेट कर रहा था इसमें। पंद्रह अंक का क्वेश्चन है। इसके बाद यह विद्रोह उत्तरी भारत तक ही सीमित रहा, सीमित नहीं था, बल्कि बंगाल, बिहार और मद्रास सहित देश के अन्य हिस्सों में भी फैल गया था। अब हमें यहाँ पे ये बताने की जरूरत नहीं कि कुछ हिस्सों में अछूत रहा यह विद्रोह, मतलब कुछ भारत के कुछ हिस्से ऐसे भी थे जहां पे यह विद्रोह नहीं हुआ, लेकिन नहीं, हमें उस चीज को पॉजिटिव वे में बताना है, समालोचनात्मक उसका परीक्षण करना है। तो हमें बताना है कि भैया केवल एक ही क्षेत्र में नहीं, हर क्षेत्र में था। गठबंधनों पर बल, भैया अलग अलग चीजों की अलग अलग तरीके से गठबंधन हुए। देखो, विद्रोहियों को स्पष्ट उद्देश्य ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन को उखाड़ फेंकना था और एक स्वतंत्र भारतीय राज्य की स्थापना करता करना था। विद्रोहियों ने कानपुर में नाना साहेब और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई समेत विभिन्न भारतीय शासकों के साथ गठबंधन किया था, जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व किया। इस दौरान विद्रोहियों की स्वतंत्र भारतीय राज्य के संदर्भ में स्पष्ट दृष्टि थी। इसमें कुछ नेताओं ने स्वतंत्रता के बाद समाज में पारंपरिक भारतीय मूल्यों की स्थापना का प्रस्ताव दिया था और अन्य ने आधुनिकीकरण और पश्चिमीकरण की वकालत की थी। हमने बता दिया कि भैया किस तरीके से एकता देखने को मिल रही है, लोगों का गठबंधन देखने को मिल रहा है, सभी राजा महाराजा एक साथ आ रहे हैं और एक साथ एक दुश्मन से, एकमात्र दुश्मन से लड़ रहे हैं, जो कि कौन है, अंग्रेज या ब्रिटिश शासन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का अब यहां पर आ जाएगा क्या परिणाम। विद्रोह के भारत और ब्रिटिश साम्राज्य दोनों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़े थे। अब वो क्या परिणाम थे, जैसे बांटो और राज करो की नीति, हमें पता है डिवाइड एंड रूल की शुरुआत हो गई यहां से। इनको पता चल रहा था परिणाम में कि भैया इन लोग अगर एक साथ हो गए, ब्रिटिशर्स को समझ में आ चुका था कि अगर भारतीय लोग और भारत के लोग अगर एक साथ आ गए, एक साथ लड़ना शुरू कर दिए तो हमारी हालत खराब हो जाएगी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में तो ये आंदोलन अलग अलग जगह अलग अलग समय पे शुरू हुआ। अगर एक साथ शुरू हो जाता, पूरा की पूरा आंदोलन एक ही क्षेत्र में एक साथ शुरू हो जाता तो कुछ और कुछ इतिहास देखने को मिलता। लेकिन उनको यह समझ में आ गया था कि इन पर शासन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बांटो और राज करो की नीति अपनाना पड़ेगा। इसके तत्काल प्रभाव के रूप में अंग्रेजों द्वारा विद्रोह को क्रूरता से दमन किया गया था। तत्काल रिजल्ट क्या देखने को मिला, उस समय तो क्रूरता से इन्होंने दमन कर दिया, जिसके फलस्वरूप हजारों भारतीयों की मौत हुई। अंग्रेजों ने भारतीय प्रतिरोध को कमजोर करने और भविष्य के विरोध को रोकने के लिए बांटो और राज्य करो की नीतियों को भी लागू कर दिया था। उन्हें समझ में आ गया था कि अगर एक साथ रहेंगे तो दिक्कत करेंगे, इनको बांट दो, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई अलग अलग धर्म में बांट दो, हिंदू मुस्लिम में बांट दो, तो इन लोग हमसे प्रश्न ही नहीं करेंगे। अगर हमने इनको अलग अलग धर्मों में बांट दिया कि हाँ भाई लड़ते रहो, कि धर्म क्या है नहीं है, ठीक है, हिंदू मुस्लिम में बांट दिया, तो ये हमसे प्रश्न करने नहीं आएंगे कि सर आपने क्या दिया, आपने जॉब दिया, आपने हमारे लिए क्या काम किया, क्या काम नहीं किया, ये हमसे पूछने नहीं आएंगे। तो बांटते, बांटने और शासन करने की नीति। ब्रिटेन को सत्ता का हस्तांतरण, दूसरा क्या देखने को मिला कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अंठावन आया और इसमें क्या देखने को मिला, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हुआ करती थी इसको खत्म करके अब यहां से सत्ता शिफ्ट हो गई किसको, ब्रिटिश क्राउन को सत्ता शिफ्ट हो गई, ठीक है, ब्रिटिश क्राउन। इसके पश्चात ब्रिटिश क्राउन ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत का प्रशासन अपने हाथों में ले लिया। मतलब अठारह सौ सत्तावन के पश्चात ब्रिटिश क्राउन ने ईस्ट इंडिया कंपनी से भारत का प्रशासन अपने हाथ में ले लिया तथा ब्रिटिश सरकार ने कुछ शिकायतों को दूर करने के लिए विभिन्न शुरू मतलब विभिन्न सुधारों की भी शुरुआत की। जैसे अठारह सौ अंठावन के बाद अठारह सौ इकसठ आया, अठारह सौ इकसठ के बाद अठारह सौ बयानवे आया। चाहो तो आप लोग ब्रैकेट में लिख सकते हो, ठीक है, अठारह सौ बयानवे, उन्नीस सौ नौ, उन्नीस सौ उन्नीस, इस तरीके से ब्रैकेट में लिख के चार लाइन में यहाँ पे अठारह सौ इकसठ, ठीक है, अठारह सौ बयानवे, उन्नीस सौ नौ, इस तरीके से ब्रैकेट लिख के खत्म कर दो, सामने वाले को भी पता चल जाएगा, आपको पता है कि भाई अलग अलग तरीके के सुधार नियम है। प्रमुख सुधार करना, कुछ सुधार किए इन्होंने। भारतीय उद्योगों को अधिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए आर्थिक नीतियों को संशोधित किया गया और भारतीय किसानों को अधिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए भू राजस्व नीतियों में भी क्या किया गया, सुधार किया गया, क्योंकि देखने को मिल रहा था कि राजस्व नीति बहुत ही बुरी हो रही थी जिससे इनकी हालत खराब हो रही थी। राष्ट्रवाद का पुनरुत्थान किया गया। इसके बाद ब्रिटिशर्स ने बोल दिया कि ठीक है भैया, हम आपके धार्मिक नीतियों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, सती प्रथा, विधवा पुनर्विवाह, ये सारी चीजों में हस्तक्षेप नहीं की जाएगी। ऐसा इस विद्रोह का भारतीय राष्ट्रवाद पर भी महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा था। कई इतिहासकार इसे भारतीय स्वतंत्रता की दिशा में पहला महत्वपूर्ण कदम मानते हैं कि भैया भारतीय स्वतंत्रता की दिशा में हमने पहला कदम बढ़ाया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। बहादुर शाह जफर सहित विद्रोह के नेतृत्वकर्ता भारतीय प्रतिरोध का प्रतीक बन गए और उनकी विरासत ने महात्मा गांधी सहित बाद के भारतीय राष्ट्रवादियों को प्रेरित किया। इन्हीं की विरासतों ने हमें देखने को मिलता, प्रेरित किया कि भैया एक समय था अठारह सौ सत्तावन में हमने बिना किसी चीज के इन सारी इनको विद्रोह किया और इनकी हालत खराब कर दी, इनकी मतलब इनको जड़ से हिला दिया था। लेकिन अगर संगठित विद्रोह किया जाए तो आज भी इसको क्या किया जा सकता है, खत्म किया जा सकता है। उस समय के नेताओं के मन में हमने ये बात डाली और इसी के साथ हमारी मेन बॉडी खत्म होती है और हम आ जाते हैं किसमें, कंक्लूजन में, निष्कर्ष में आ जाते हैं। निष्कर्ष देखो, इस विद्रोह का ब्रिटिश जनता और सरकार पर भी काफी प्रभाव पड़ा था, जिससे ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियों का पूर्व पूर्ण मूल्यांकन किया गया था तथा भारतीय मांगों के प्रति अधिक समझौतावादी दृष्टिकोण को अपनाया गया था। इसीलिए इसे स्वतंत्रता के लिए होने वाला प्रथम संग्राम कहा जाता है। हम ये नहीं बोलेंगे कि हाँ ये भी कह सकते हैं कि ये पहला सिपाही विद्रोह था, हम ऐसा नहीं कहेंगे। समालोचनात्मक विश्लेषण करना है वहां पे हम कहेंगे कि इसीलिए क्या पॉइंट हम बता रहे हैं कि भैया देखो, ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियों का पूर्ण मूल्यांकन किया गया, भारतीय मांगों के प्रति अधिक समझौतावादी दृष्टिकोण को अपनाया गया, इसीलिए इसे स्वतंत्रता के लिए होने वाला प्रथम संग्राम कहा जा सकता है, क्योंकि यह पहली बार था जब विभिन्न भारतीय ब्रिटिश शासन के खिलाफ, विभिन्न भारतीय भारत के अलग अलग वर्ग के लोग भारत ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ने के लिए एक साथ आए थे। यह सभी औपनिवेशिक उत्पीड़न से स्वतंत्रता प्राप्त करना चाहते थे और अपने को पुनर्स्थापित करना चाहते थे, इसीलिए इसको क्या बोला गया, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का पहला कदम बोला गया। समझ में आया? और यही हो गया हमारे इस क्वेश्चन का निष्कर्ष, इस क्वेश्चन का कंक्लूजन। ठीक है, तो पंद्रह अंक के प्रश्न को कुछ इस तरीके से लिखेंगे हम। पंद्रह अंक का प्रश्न था और पंद्रह पंद्रह अंक के प्रश्न पे तीन चार चीजें पूछ ली गई थी। अगर मान लो इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा चेंज कर दूं, क्वेश्चन को क्या चेंज कर दूं कि भाई अठारह सौ सत्तावन के कारण और परिणाम लिखो, प्रकृति हटा दूं, तो हम कारणों को थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, थोड़ा सा क्या कर देंगे, कारणों को एक्सप्लेन कर देंगे, परिणाम को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे, लेकिन प्रकृति हटा देंगे। अगर बोले प्रकृति और परिणाम लिखो तो परिणामों को बढ़ाना पड़ेगा, प्रकृति को बढ़ाना पड़ेगा। केवल लिख दे कि केवल कारणों की चर्चा करे तब तो हर एक चीज ज्यादा बतानी पड़ेगी, सामाजिक कारण क्या थे, धार्मिक कारण क्या थे, आर्थिक कारण क्या थे, हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि किस तरीके का प्रश्न पूछा है। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं कि उत्तर लिखने से ज्यादा आप लोगों को प्रश्न समझने पर फोकस करना चाहिए। अगर आपने प्रश्न की भाषा समझ ली, ये जान लिया, आज के बाद अगर आपने ये समझ लिया कि प्रश्न क्या पूछ रहा है, कितना पूछ रहा है और इसको कितना लिखना है, तो आप यकीन करो बहुत बेहतरीन अंक आएंगे और आप सारे क्वेश्चंस को बहुत आसानी से कर लोगे। तो ये रहा आप लोग का क्वेश्चन। ईमानदारी से बताओ कितने बच्चों ने एकदम सही तरीके से और इसी तरीके से आंसर लिखा, जरूर कमेंट करके बताना है। अगर आप कमेंट करके बता रहे हो और बोल रहे हो कि हाँ सर कुछ और क्वेश्चंस समझाओ, कुछ और क्वेश्चंस लेके आओ, तो मैं पूरे मॉडर्न इंडिया से करीब सौ डेढ़ सौ क्वेश्चंस, जितने अगर क्वेश्चन आएंगे तो वहीं से आएंगे, बाहर से नहीं आएंगे। तो कुछ पचास साठ सौ क्वेश्चंस हम लेके आएंगे और उन क्वेश्चंस को समझेंगे कि इस क्वेश्चंस में क्या पूछ रहा है और आपको क्या अपने उत्तर में लिखना है। ठीक है, हम केवल उस चीज पे चर्चा करेंगे कि उत्तर क्या लिखना है, हम आंसर्स लिख के उसको टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। देखो हमें कंटेंट पता रहता है, ये सब चीजें हमें पता थी, परिचय के बाद ये सारी चीजें हमें पता थी, कारण क्या है, आर्थिक, सामाजिक, ठीक है। बस हमारे साथ प्रॉब्लम क्या है, हम भटक जाते हैं, हम बहुत जल्दी किसी और चीज में चले जाते हैं और वहीं लिखने लगते हैं, फिर उसके कारण बाद में हमें मेन पॉइंट्स लिखने के लिए समय नहीं बचता, ना समय बचता है, ना जगह बचती है, ना शब्द सीमा भी खत्म हो चुकी होती है। ये सबसे बड़ी दिक्कत है। तो हमें यही नहीं पता है कि कहां पे रुकना है, कितना लिखना है और कितना नहीं लिखना है, क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। यह सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर देखने को मिलती है, क्योंकि बाकी तो धार्मिक कारण आपने पता है, राजनीतिक कारण पता है, प्रकृति हमें पता है, लेकिन ये दो शब्द बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, व्यापक भागीदारी और गठबंधनों पर बल। और इसी के बाद हमने परिणाम की बात करें, बांटो और राज करो के शासन, ब्रिटिश ब्रिटेन की सत्ता का हस्तांतरण, प्रमुख सुधार करना, भारतीय राष्ट्रवाद का पुनरुत्थान होना, और इसी के बाद हम आ गए निष्कर्ष। निष्कर्ष लिखने की अपनी एक तरीका है, निष्कर्ष को लिखिए, बहुत बेहतरीन तरीके से लिखिए, और उसके बाद हमारा आंसर हो जाता है खत्म।
फिर से एक होमवर्क आप लोगों के लिए। होमवर्क क्या है समझना, शब्द सीमा है 175, अंक 15। प्रश्न क्या है इसको समझ लेते हैं। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में असहयोग आंदोलन, देखो हमने क्या देखा, सविनय अवज्ञा देख लिया, अठारह सौ सत्तावन देखा, और एक अब देख रहे हैं हम असहयोग आंदोलन। तो असहयोग आंदोलन के प्रभाव फिर से देखो, यहां पर असहयोग आंदोलन नहीं पूछा तो शुरू मत हो जाना कि असहयोग आंदोलन जलियांवाला बाग 1919 बॉयकॉट ये वो। फिर से बता रहा हूं, यहां पे केवल और केवल क्या पूछा है, इफेक्ट पूछा। नहीं तो हम क्या करते हैं, अरे असहयोग आंदोलन आ गया चलो शुरू हो जाओ, जय श्री राम बोल के हम शुरू कर देते हैं बस, है ना। तो ऐसे आंख बंद करके काम नहीं करना है, उसके प्रभाव पर चर्चा कीजिए, इसकी रणनीतियों और परिणामों का विश्लेषण कीजिए। अब देखो विश्लेषण करना है, विश्लेषण मतलब एग्जामिन करना है, निष्कर्ष तो लिखना बहुत जरूरी है। मैं आप लोगों को बोलूं ये कॉपी है बेटा, ये कॉपी चेक करके मुझे एग्जामिन करके बताओ, तो आप कुछ ना कुछ तो नोट बना के दोगे ना कि सर इस कॉपी में ये कमी है या ये अच्छी बात है या ये था या ये नहीं था, ऐसा करना था ऐसा नहीं करना था। मतलब निष्कर्ष देना बहुत जरूरी हो जाता है इस समय में। इसलिए मैंने शुरुआत में ही आपको बताया था प्रश्न की पूछ, पूछ मतलब तेल, तेल में क्या बोल रही है जरूरी है, ठीक है। यहाँ पे तो केवल चर्चा बोल रहा है, प्रभाव में आपको केवल चर्चा करना है, पॉजिटिव नेगेटिव जो बताना बताओ। यहाँ पे विश्लेषण करना है मतलब परिणामों का आपको एग्जामिन करना है कि अगर ऐसा होता तो ऐसा नहीं होता, या क्या करना था क्या नहीं, निष्कर्ष बहुत जरूरी हो जाता है। तो ये अंक है कितने, पंद्रह। पंद्रह अंक में आपको प्रभाव भी बताने हैं, ठीक है। रणनीतियां मतलब, रणनीतियां मतलब क्या क्या हुआ, रणनीतियां मतलब क्या क्या हुआ, क्या क्या हुआ, किस तरीके से प्लान किया गया था असहयोग आंदोलन, समझ में आ रहा है, वह सारी चीजें बतानी है। अरे हाँ या ना, फटाफट समझ में आ रहा है, यस और नो बताते हुए चलो। परिणाम का विश्लेषण करना है कि परिणाम क्या हुआ करते, ये सारी चीजें बतानी है। क्या इतना क्लियर हुआ? अरे बोलो भाई, समझ में आ गया, इतना क्लियर हुआ? ठीक है। अब इस आंसर को आप लोगों को लिखना है। हम केवल क्या कर रहे हैं, हल करने का दृष्टिकोण क्या होगा हम केवल वो देखेंगे, अंदर की चीजों पर हम चर्चा नहीं करेंगे। असहयोग आंदोलन के बारे में बताते हुए उत्तर की शुरुआत कीजिए। असहयोग आंदोलन था क्या, असहयोग मतलब क्या है इस शब्द का, non cooperation movement, non cooperation movement में ये है क्या, नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट होता क्या है ये बताओ, ठीक है। इस चीज की चर्चा करो सबसे पहले तो। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन पर असहयोग आंदोलन के प्रभाव की चर्चा कीजिए। क्लियर बोला गया है भैया, मेन बॉडी, ये तो हो गया इंट्रोडक्शन, यहां तक क्या दोगे आप इंट्रोडक्शन, ये है इंट्रो वाला पॉइंट, ये है मेन बॉडी, प्रभावों की क्या कीजिए चर्चा, इफेक्ट्स क्या थे।
असहयोग आंदोलन की रणनीतियां एवं परिणामों का। दूसरा पॉइंट क्या है? रणनीति। जो प्रश्न पूछा है वो उत्तर में दो ना भाई, रणनीति एवं परिणाम। रणनीति से परेशान मत हो जाना सर कौन सी रणनीति बनाएं, यहाँ पे कोई रणनीति नहीं है। रणनीति मतलब असहयोग आंदोलन में क्या क्या हुआ, क्या बॉयकॉट कर रहे थे, स्कूल वगैरह को छोड़ने की बात की है, क्या कहे क्या नहीं कहे, आप लोग अपने आंसर में लिखोगे। और उसका रिजल्ट क्या हुआ, परिणाम क्या हुआ, वो बताना है, है ना। और रिजल्ट बताने के बाद आप लोगों को निष्कर्ष लिखना बहुत जरूरी है, और उसी के अनुसार आप लोगों को क्या लिखना है, निष्कर्ष लिखना है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि असहयोग आंदोलन, तो ये तो एक और टॉपिक हो गया, एक और पंद्रह अंक का प्रश्न हो गया। आराम से आप लोग इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, और इस क्वेश्चन को जरूर लिखो। क्वेश्चन कहाँ है, ये रहा क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लो और लिखने की कोशिश करो कि आप क्या हम सही तरीके से लिख पा रहे हैं इस आंसर को। और फिर उसके बाद आप लोगों को पीडीएफ में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ समय बाद पीडीएफ में आप लोगों को इसका आंसर मिलेगा और खुद से मैच करो। असहयोग आंदोलन हमें पता है, खुद से मैच करो कि क्या हमने इस आंसर को, इस उत्तर को सही लिख पाए। मैं बार बार बोल रहा हूं, सिलेक्शन दिलवाएंगे आठ और पंद्रह नंबर के प्रश्न, क्योंकि दो में एक और डेढ़ तो सभी ले आएंगे, आधा एक नंबर से फर्क नहीं पड़ेगा, दो ले आएगा कोई, कोई डेढ़ ले आएगा, ठीक है। अगर सही पॉइंट्स लिखे हैं, राइटिंग अच्छी, दो डेढ़ मिलते रहते हैं, ठीक है। चार में भी ढाई तीन चार मुश्किल है, ढाई तीन साढ़े तीन इतने का खेल होता है। मेन खेल खे, खेलेंगे आप लोगों के क्वेश्चन आठ और पंद्रह। आठ में से हो सकता है आपको दो मिले, लेकिन आठ में से हो सकता है आप लोगों को पांच मिल जाए, साढ़े पांच मिल जाए, छह मिल जाए। पंद्रह में से हो सकता है इस क्वेश्चन में अगर आपने निष्कर्ष नहीं लिखा, पंद्रह में से दो या तीन मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन वहीं आपने सही तरीके से इस आंसर को फ्रेम करना अगर सीख गए तो पंद्रह में से साढ़े सात आठ ये मैक्सिमम नंबर देखने को मिलेंगे। ज्यादा ही अच्छा हुआ तो नौ, इससे ज्यादा नहीं, नौ दस से ज्यादा ऊपर देखने को नहीं मिलता, दस भी बहुत ज्यादा हो गया। तो ये एक तरीके का आंसर राइटिंग है, आंसर फ्रेम करने का तरीका है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ किस तरीके से हमने इस चीज को देखे। अगर कुछ डाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं खुद पर्सनली आप लोगों को इन सारी चीजों का आंसर दूंगा। जो भी चीज समझ में ना आई हो या कुछ ऐसा लग रहा हो या कोई आप लोगों का ऐसा प्रश्न भी हो तो भी आप लोग मुझसे चर्चा कर सकते हैं। अब मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, keep learning.